सर अपने स्टूडन के मन में प्यार होता है तब ऐसा लगता है कि बस दुनिया का सब कुछ हमने पा लिया श्रेयरंग स्कुल की बाद मुझे एक अच्छे लगती के जितनी है मेठी उर्दु है और इतनी अच्छी श्रेयरंग स्कुल की महलाटी भी है तो मैं अपने तमाम चाने वालों को यह भी बोलोगा कि आपने बच्चों को मिठी उर्दु के साथ साथ एक अच्छी महराटी भाशा भी सिखने का वो करें आप भले से कुछ भी बन जाएं लेकिन जो टीचर ने आपको पढ़ाया आपको उनको जो पैरेंट्स को आप रिस्पेक्ट देनी चाहिए बच्छी महराटी माटी देख सुप्षाप्क की आपको आपको आपगाज जयान। जो श्री पालत करने बिल्जा एब एक दुछ पर शुक्राइब। अच्छ पर शाने देशन मीडिया नेटवर्क में आप लोगों का स्वागत और दर्शेब को इस तोट हम शिरीरंग विद्याल है मराटी एंग्लिश मीडियम में आये हैं और जहां पर थाने इसमें इस्तित हैं तो यहां आज टीशेड हैं जिसके चलते हमारे साथ में में परवक्ता अमजत बरकाती साहब हैं और यहां के जो प्रिंसिपल हैं जो यहां के हैड मास्टर हैं उनकी गुलपूशी के लिए और उनके साथ में सेलिब्रेट कर रहे हैं तो देखेंगे के थाने अध्यक्ष तबरेज भिलवारे साहब भी यहां पर आये वें और उनका एक पुरा गुरूप आया है मायम का और किस तरीके से इनका सथकार कर रहे हैं आप हमारे इस नेट्वक को देखने के लिए कंटीनिया आप जुड़े हैं तो दरशो को यह जो मौजू है कि टीचर अपनी जिंदगी के अंदर ना जाने कितने स्टूडेंट को उनकी सबसे पहले आपका नाम बताने सुधिर पाटिल यह स्कुल में करीवन 32 से काम कर रहा हूं और जब जब किसी टीचर ने अपना कीम्ती समय दिया है अपने स्टूडेंट को सवारने में और जब वो लोग आते हैं और आपसे मिलते हैं और आपका सथकार करते हैं तो क्या मैं पास तो हर तरह के स्टूडेंट आते हैं लेकिन जब वो स्टूडेंट सक्सेस होके कभी हमें मिलते हैं और वो कितना चाहे कितने भी बड़े ओध्यों पे हो लेकिन जो हमारे प्रती वो स्टूडेंट के मन में प्यार होता है तब ऐसा लगता है कि बस दुनिया का सब पर पड़ाई के वाध्यम से आता है तो वो अपने धर्म को और अपने विचारों को अपने घर रखने को आता है और दुनिया में जब स्टूडेंटिक एजूकिशन हासिल करता है तो उससे सबसे पहले सिखाया जाता है इंसानियर तो उस पर हमारे दर्शकों को और आपके के बारे में नहीं आई है और खुदाना वास्ता फ्यूचर में भी नहीं आएगी इसका मैं पूरा खयाल रखूंगा हमारी टीम के साथ बात करने के लिए और दर्शकों को यह जो संदेशा देने का असल मक्सदी है कि जहां पर ग्यान का मंदिन है तो वहां से भी किसी धर् क्यार महबत और सद्भावना पाटें और हमारे साथ एमाएम के जो प्रवक्ता है अमजद बरकादी साब और आप लोग सोच रहे होंगे कि बार बार इनी को रेगुलर और कंटीनी चला जा रहा है जो देश के खातित जो इंसानियत की खातित अपने वीचार धाराओं को ल लोगों के फाइदे के लिए कर रहा हूं तो इस का कहना चाहेंगे आप अमजद साब हमारे इस चानल के माध्यम से मैं सबसे पहले हमारे शीरंग इसकुल और कॉलेज कास्तर से हमारे पाटिल साब को शुक्र गुजार हूं कि मैं पाटिल साब कभी कई सालों से जानता हूं है माशाधला पाटिल साहब कभी यहीं नहीं देखते हैं कि सामने वाला फीज भरता है नहीं भरता है जैसा भी मामला होता हूं की पवर जितनी ह repo कोशिश करके माशाला वो स्टूर्डन को एड्मिशन देते हूँ और अच्छी सिख्षा देनी की कोशिश का प्रयास करते हैं यह मेरे सामने की बात है दूसरी बात है मेरी खुद की बेटी भी यही पढ़ती है काफी और मेरे खांदान के बच्ची में यहां पढ़े है और शीरंग इसकुल की बात मुझे एक अच्छी लगती है जितनी मीठी उर्दू है और इतनी अच्छी यहां की शीरंग इसकुल की महराटी भी है तो मैं अ आते साथ हमारी महराटी भाषा भी अपने आप में बहुत वर्चेस वर बहुत माहिने रखती है और पाठील सर जैसे लोग हमारे लिए एक आधर्श एक आइडियल है कि मैं देखा हूं कि काफी एडिमिशन सर ने अपने जितनी पोवर है उनकी उतने लेकर के वो कभी किसी को मिराश नहीं करते हैं चाहिए किसी का मामला पूछ हो अलमदुलिल्ला हमें इश्चा सब के लिए कॉपरेडियों रहते हैं इसलिए आज हमें इस टीचर दे के मोके पर उनका अभी नंदर और उनका सदकार करने आया और उनको दीली मुभरक बात दिन है कि आईसे टीचर्स हमारे लिए हमेशा आदर्श रहेंगे और बच्चों के लिए अपने इस टीचर्स का आदर करता है तो हमने देखा है कि वो उचाई पे गहा है तो ऐसे जो इस्टूडेंट है उन लोगों को आप क्या संदेशना देना चाहिए टीचर्स की तो रिस्पेक्ट करना चाहिए और उनका आदर करना चाहिए जैसा आप अपने पैरेंट्स का रिस्पेक्ट करते हैं उस जगे पे ही अपने जो शिक्षक हैं उनका मतलब रिस्पेक्ट होना चाहिए और उनकी जैसे कि मैंने देखा कि पार्टिल सर्ट ट्वें अच्छा एंवर्मेंट है, अभी हम लोग ने आइडियल स्कूल में भी गए थे, महापे भी हम लोग ने उनके प्रिंसिपल से मुलाकात की, मतलब इनको इतना सर्विस दे रहे हैं हमारे माशरी को, हमारी जो सोसाइटी को पढ़ा रहे हैं, तो इनको भी अप्रिसीशन होना जो बच्चों को मैसेज देना चाहिए, जो इंसान सक्सेस्फुल होता है, ऐसा एटिट्यूट नहीं होना चाहिए, आगे बढ़ गये, सक्सेस्फुल हो गये, कि यार कल मैंने वो टीचर से पढ़ाई किया, उन्होंने उज़े पढ़ाया, लेकिन आज वो एक हैड्मास्ट चाहिए, लेकिन उसकी क्या करूँ, आज मैं कहां पोच गये, ये बात नहीं है, आपको उनकी रिस्पेक्ट करना है, आप भले से कुछ भी बन जाए, लेकिन जो टीचर ने आपको पढ़ाया, आपको जो परेंट्स को आप रिस्पेक्ट देते हो, उनको आपको रिस्पेक से अच्छे एजुकेशन के साथ एक अच्छी अपोर्शोनिटी को लेके काम करेंगे, तो जिंदगी के अंदर वो काम्याभी भी रहेंगे, और दुनिया भी उनकी अच्छाई से, और लोगों के बीच में उनका प्रेम और उन्हें शिक्षक होने के नाते, उनका भी रिस् सब्सक्राइब करें, लाइप करें, कमेंट्स करें, शेर करें और घंदी का बटन प्रेस करें, ताके आने वाली हर वीडियो और अपडेट्स की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहें, जय हिल, जय महराश्टी